तो कैसे हैं आप लोग? Redmi Note 13 Pro 5G mobile में आपको 200 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा मिल रहा है। उसके साथ साथ 4 एनएम आर्किटेक्चर में बिल्ड हुआ एक दमदार प्रोसेसर मिल रहा है और एमोलेड पंच होल डिस्प्ले मिल रहा है। और भी बहुत कुछ अच्छे अच्छे फीचर्स इस मोबाइल में आपको भर भर के मिल रहा है। तो और क्या क्या फीचर्स इस मोबाइल में आपको मिल रहा है जानने के लिए ये वीडियो आपको पूरा देखना पड़ेगा। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं susmita और आप देख रहे हैं susmita tech review चैनल। तो पहले ही हम जान लेते हैं कि इस मोबाइल में आपको डिस्प्ले कौन सा मिल रहा है। इस मोबाइल में आपको मिल रहा है 6.67 inch quad HD AMOLED punch hole display. इसका रिफ्रेश रेट है 120 हर्ट्ज, इसका टच सैम्पलिंग रेट है 240 हर्ट्ज, इसका ब्राइटनेस है 1800 निट्स। इसमें HDR10 plus support करेगा और इस डिस्प्ले के प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा। इस मोबाइल में आपको 6.67 इंच का quad HD curved AMOLED punch hole display देखने को मिल रहा है, यानी डिस्प्ले का वीडियो व्यूइंग एक्सपीरियंस बहुत ही शानदार होने वाला है और उसके साथ साथ इसमें एक एडवांस लुक भी देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल रहा है, यानी रेगुलर डे यूज का काम करने के टाइम या मल्टीटास्किंग करने के टाइम आपके डिस्प्ले बहुत ही फास्ट काम करेगा। और इसके अलावा 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट मिल रहा है, यानी डिस्प्ले का टच रिस्पॉन्स भी बहुत ही शानदार होने वाला है। और एमोलेड डिस्प्ले होने के साथ साथ 1800 निट्स का ब्राइटनेस मिल रहा है, यानी इंडोर सिचुएशन के साथ साथ आउटडोर सिचुएशन में भी इस मोबाइल की विजिबिलिटी बहुत ही शानदार काम करेगा। इस मोबाइल में प्लास्टिक फ्रेम और ग्लास बैक देखने को मिलेगा और इसके अलावा IP54 का स्प्लैश प्रूफ डिजाइन भी देखने को मिल जाएगा, यानी थोड़े से पानी के छींटे या डस्ट पार्टिकल से आपके मोबाइल में उतना कोई फर्क नहीं आएगा। वजन के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल के वजन है 187 ग्राम के आसपास और इसका थिकनेस है 7.98 mm, यानी ये मोबाइल स्लिम होने के साथ साथ लाइट वेट भी होने वाला है, यानी इसका इनहेंस फीलिंग्स भी बहुत ही अच्छा होने वाला है। इस मोबाइल में Android 13 operating system MIUI 14 user interface के साथ देखने को मिल जाएगा। बैटरी के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल में आपको 5100 mAh का lithium polymer battery 67 watt fast charger के साथ देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा USB type C charging port, 3.5 mm headphone port और dual speaker with Dolby Atmos के साथ देखने को मिलेगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि इस मोबाइल के इन बॉक्स आपको एक 67 वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिल जाएगा। सिक्योरिटी के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक के सिक्योरिटी सिस्टम मिलेगा, जो 240 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट होने की वजह से बहुत ही फास्ट काम भी करेगा। ये मोबाइल तीन कलर वेरिएंट में मार्केट में लॉन्च हुआ है, midnight black, Arctic white, coral purple. तो इन तीन कलर्स में से आपको सबसे ज्यादा कौन सा कलर पसंद आए कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि आपके हर एक कमेंट मेरे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रियर कैमरा की अगर बात करें तो इस मोबाइल में आपको 200 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा देखने को मिल रहा है। इसका जो प्राइमरी लेंस है वो है 200 मेगापिक्सल का और इसका एपर्चर है f one point six five. इसमें ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन देखने को मिल जाएगा और इसके अलावा इस लेंस में आपको Samsung ISOCELL H P three sensor का यूज किया गया है। इसके अलावा 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस और 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो लेंस देखने को मिल जाएगा। इस कैमरे के साथ आप 30 फ्रेम पर सेकंड में 4K वीडियो शूट कर सकते हैं। यानी इस मोबाइल में आपको बहुत ही अच्छा एक रियर कैमरा मिल रहा है जिसका फोटो या वीडियो का आउटपुट बहुत ही शानदार होने वाला है। आप में से जो कोई भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर से या वीडियो या फोटोग्राफी करने के शौकीन है उसके लिए ये मोबाइल बहुत ही अच्छा होने वाला है। और इस मोबाइल के फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। इसका एपर्चर है f2.4। इस कैमरे के साथ आप 30 फ्रेम पर सेकंड में फुल एचडी वीडियो शूट कर सकते हैं, यानी सेल्फी कैमरा भी आपको ठीक-ठाक लेवल पर मिल जाएगा। और इस कैमरे के साथ आपको एक एवरेज लेवल का फोटो या वीडियो का आउटपुट देखने को मिलेगा। कनेक्टिविटी के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल में आपको 5G, Wi-Fi 5 dual band, Bluetooth 5.2, dual 4G VoLTE और IR ब्लास्टर भी देखने को मिल जाएगा। प्रोसेसर के बारे में अगर बात करें तो इस मोबाइल में Qualcomm Snapdragon 7s Gen 2 processor देखने को मिलेगा। ये एक 4 N M octa-core processor है और इसका मैक्सिमम क्लॉक स्पीड है 2.4 गीगाहर्ट्ज। इसमें Adreno A710 GPU का यूज किया गया है। इस मोबाइल में 5100 mAh का बैटरी मिल रहा है, एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल रहा है और 4 एन एम आर्किटेक्चर में बिल्ड हुआ एक प्रोसेसर मिल रहा है। यानी बैटरी बैकअप आपको बहुत ही शानदार मिलने वाला है। और इसके अलावा हेवी मल्टीटास्किंग या हेवी रेगुलर डे यूज का काम आप इस मोबाइल के साथ स्मूथली कर सकते हैं। और इसके अलावा हाई ग्राफिक्स का गेम आप इस मोबाइल में हाई एंड सेटिंग्स पर खेल सकते हैं। और गेम खेलने के टाइम आपके मोबाइल में हीटिंग का इशू ना हो, इसीलिए इस मोबाइल में ग्राफाइट शीट का यूज किया गया है। ये मोबाइल 3 स्टोरेज वेरिएंट में मार्केट में लॉन्च हुआ है, eight G B, one twenty eight G B, eight G B, two fifty six G B और twelve G B, two fifty six G B. इसका रैम टाइप है L P D D R four X और इसका स्टोरेज टाइप है U F S 2.2।
इसमें ओनली सिम कार्ड सपोर्ट करेगा। इस मोबाइल के eight G B one twenty eight G B variant का मार्केट प्राइस है twenty five thousand nine hundred and ninety nine rupees. Eight G B two fifty six G B variant का मार्केट प्राइस है twenty seven thousand nine hundred and ninety nine rupees और twelve G B two fifty six G B variant का मार्केट प्राइस है twenty nine thousand nine hundred and ninety nine rupees. तो इस मोबाइल में आपको एक बिग एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल रहा है, जिसका ब्राइटनेस भी आपको काफ़ी अच्छा मिल रहा है और इसके साथ साथ रिफ्रेश रेट और टच सैम्पलिंग रेट भी आपको बहुत ही अच्छा मिल रहा है। और कैमरा भी आपको इस मोबाइल में 200 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा मिल रहा है, यानी फोटो या वीडियो का आउटपुट भी इस मोबाइल में बहुत ही शानदार होने वाला है। और बहुत ही दमदार फोर एन एम आर्किटेक्चर में बिल्ड हुआ एक प्रोसेसर भी मिल रहा है बहुत ही कम बजट में। तो मेरे हिसाब से तो ये मोबाइल एक बहुत ही बजट फ्रेंडली मोबाइल है। तो आपको कैसा लगा ये मोबाइल कमेंट करके जरूर बताना और वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर करके जाना और ऐसे ही मोबाइल से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाना।